दोस्तो आधार काड की बहुत बड़ी अपडेट आई है कि आधार काड अपपलास्टिक का आधार काड होगा सो guys मैं हूँ पर्वजच खान और आज की इस वीडियो में मैं बताओंगा आपको कि पीवीसी आधार काड्ड एक नए अपडेट आगया है कि पीवीसी आधार काड आपको अपने मोबाई से अपलाई करने के बाद आपके घर पे एक प्लासटिक का आधार काड आ जाएगा इस वीडियो में आपको complete process बताने वाला हो कि इसे कैसे मगाया जाता है तो चलिए बिना किसी दरीके शुरू करते हैं वीडियो की description में मैंने एक link दिया हुआ है जब आप वहां से click करेंगे तो आप UIDAI की official website पे आ जाएंगे हमें क्या करना है कि हमें PVC आधार card के लिए online करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे नीचे scroll करके आएंगे नीचे scroll करके आने के बाद लिखा हुआ है यहां पर order आधार PVC card तो इहां पर हम click करेंगे क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज उपेन होकर आएगा जिसमें आपको यहाँ शो करेगा कि यह सेक्यूर क्यूर कोड मिलेगा इसमें और सबसे बड़ी बात एक होलोग्राम दिया होगा और इसमें गलच पैटर्न दिया है कोस्ट इमेज और माइक्रो टेक्स दिया हुआ है यानि कि आप जब भी इसे कहीं और से प्रिंट कराएंगे तो आपका इसमें नाम नहीं आएगा इसके बाद यहाँ पे इसमें 50 रुपे की आपकी फीस लगेगी जोकी include GST के साथ है और आपके घर पे speak post के द्वारा आपको भेज जिया जाएगा चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने के लिए आपको सबसे पहले एक अधार नमबर की जरुवत है अगर अब हो नहीं है तो आपको virtual ID देनी पड़ेगी अगर वो भी नहीं है आपके पास तो enrollment ID देनी पड़ेगी यानि जब भी अपने आधार काड नया बनवा तो आपको एक enrollment ID दी जाती है तो हमारे पास आधार नमबर है तो हम यहाँ पर आधार नमबर फिल करेंगे यहाँ पर हम same capture फिल करेंगे यह जो capture दिया है फिल करेंगे उसके बाद हम अपने mobile नमबर पर एक OTP send करेंगे अगर आपका mobile नमबर लिंक है तो आप send OTP पर क्लिक कर देंगे अगर mobile नमबर लिंक नहीं है तो आप यहाँ पर consent देंगे और जो भी mobile mobile नमबर है आपके पास वो यहाँ पर फिल करेंगे और send OTP पर क्लिक कर देंगे इसके बाद term and condition को accept करेंगे इसके बाद यहाँ पर submit पर क्लिक कर देंगे आपके सामने कुछ इस तरह से आपके आधारकार की पूरी detail आ जाएगी यहाँ से आप देख लेंगे अपनी details को पूरा complete कर लेंगे उसके बाद make payment पे क्लिक करेंगे make payment पे क्लिक करते ही आपके सामने payment का option आ जाएगा जैसे कि मैंने आपको बताया हुआ है इसके लिए सिर्फ आपको 50 रुपीज देने पड़ेंगे जिसमें आप अपने UPI का use भी कर सकते हैं net banking का use कर सकते हैं और आप यहाँ पे कार्ड का भी आप यूज कर सकते हैं चलिए हम यहाँ पे कार्ड का use कर लेते हैं या UPI का use करके हम यहाँ पे इसे payment कर देते हैं payment करने के लिए आपको Google पे phone पे भीम UPI या आप Amazon या Paytm से भी कर सकते हैं चलिए हम यहाँ पे phone पे से कर लेंगे फोन पे कि यहाँ पे हम UPI ID डालेंगे इसके बाद हम यहाँ पे प्रोसीट पे क्लिक कर देंगे प्रोसीट पे क्लिक करते ही हमारे जो भी हमारा फोन पे है उस पे एक मैसेज जाएगा और वहाँ से हम इसे ओके कर देंगे payment okay होने के बाद आपको यह redirect open हो जाएगा और यहाँ पे payment receipt order आपको successful हो चुकी है यहाँ पे आपको एक srn number मिला है जिसे आप copy करके आप कहीं भी रख सकते हैं या तो आप इस download payment receipt को download कर सकते हैं download करके save करके रख लेंगे और इसे अपना status चेक करने के लिए आपको यहाँ आना है आपको चेक आधार pvc status पे क्लिक करना है और आपको सबसे पहले यहां पे अपना यी आधार नमबर फिल करना है उसके बाद capture फिल करेंगे उसके बाद send OTP पर क्लिक करते ही आपके सामने आपके मुबाईल नमबर पे एक OTP जाएगा जो की यहां इंटर करेंगे चलिए हम इसे कर लेते हैं term and condition को accept करेंगे और submit पे क्लिक कर देंगे तो submit पे क्लिक करते ही हमारे सामने हमारा SRN नंबर आ जाएगा इसतेटस है request received हो चुकी है request की date आज की है उसके बाद your request for PVC card received हो चुकी है जोगी 24 घंटे के अंदर आपकी approval हो जाएगी उसके बाद अगर आपको download acknowledgement पेलजिमेंड सुलिप्स फिर से आपको डाउनलीट करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप इसे डाउनलूड कर सकते हैं यह विटियो पसंद आए होगी विडियो को लाइक करें अपने पिरेंट के साथ शेर करें अगर चैनल को सब्सक्राइब करें मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यृत